चलो आज बनाते हैं instant वाला सांभर, यानी कि स्ट्रीट और रेस्टोरेंट वाला सांभर। बिना तुअर दाल को कुकर में पकाए हम गैस पर ही फटाक से बनाएंगे सांभर। तो उसमें हम तुअर दाल का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसमें ना एक पाउडर बनाएंगे, बस वही पाउडर से ही हम सांभर बनाएंगे। तो यह सांभर का टेस्ट और कलर बिल्कुल बाहर और रेस्टोरेंट वाला ही आएगा। एक बार खाओगे ना तो आप हर टाइम यही वाला सांभर बनाओगे। तो सबसे पहले स्वागत है आप सबका kabita के चैनल में। तो सबसे पहले मैंने दो चम्मच चना दाल लिया है, तीन चम्मच मैंने साबुत वाला धनिया लिया है, दो चम्मच मैंने तुअर की दाल लिया है, दो चम्मच मैंने चावल लिया है। आप कोई भी घर पे जो इस्तेमाल करते हैं ना वो चावल का इस्तेमाल कर सकते हो। पाँच से छः छोटे पीस मैंने नारियल के लिए है, पाँच से छः पीस मैंने लहसुन के लिए है, पाँच से छः पीस मैंने कड़ी पत्ता और चार मैंने मिर्ची लिया है, कम तीखा वाला का इस्तेमाल किया है। तो एक कढ़ाई में मैंने चार टेबलस्पून ऑयल का इस्तेमाल किया है। इसके अंदर सबसे पहले दो चम्मच चना दाल डाल दो, धीमी आंच में दो मिनट तक भून लो। उसके बाद तीन चम्मच साबुत वाला धनिया डाल दो, उसको भी हमें थोड़ी देर के लिए भून लेना है। जब तक ना हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए ना तब तक सभी को बारी बारी भून लेना है। उसके बाद हम डालेंगे दो चम्मच तुअर की दाल, उसको भी हमें भून लेना है। धीमी आंच पर ही भूनना है, गैस का आंच ना फास्ट नहीं कीजिएगा, नहीं तो सब कुछ जल जाएगा। उसके बाद दो चम्मच हमें चावल डाल देने हैं। इधर आप कोई भी प्रकार के चावल ले सकते हो जो आप घर पे इस्तेमाल करते हो। उसके बाद मैंने पाँच से छः टुकड़े नारियल के डाल दिए हैं, पाँच से छः टुकड़े मैंने लहसुन के डाल दिए हैं, मैंने कड़ी पत्ता डाल दिया है पाँच से छः टुकड़े, और चार मैंने हरी वाली मिर्ची डाला है। मैंने कम तीखा का इस्तेमाल किया है, अगर आप तीखा खाना पसंद करते हो तो आप तीखा भी डाल सकते हो। धीमी आंच में दो मिनट तक भून लेने के बाद इसके अंदर मैंने एक चम्मच हल्दी का पाउडर डाला है। तो सभी को अच्छे से मिक्स कर दो। हल्दी का पाउडर डालने से क्या होगा कि हल्दी में ना कच्चापन नहीं आएगा। तो बस अभी गैस को कर दो बंद और सभी जो मसाले हैं उसको हमें ठंडा होने के लिए रख देना है। जब भी ना मसाले बिल्कुल ठंडा हो जाए ना तब एक मिक्सी जार ले लो, उसमें ना उसको पीस लेना है। तो पीसने के टाइम ना मैंने थोड़ा सा पानी डाला था क्योंकि मिक्सचर ना अच्छे से पीस जाए। तो ये जो पेस्ट हमने बनाई है फ्रिज में आप बहुत ही लंबे समय तक इसको स्टोर करके रख सकते हो। इसके बाद एक कढ़ाई में मैंने छः टेबलस्पून ऑयल का इस्तेमाल किया है। एक चम्मच राई डाल के राई को फूट जाने के बाद आधी चम्मच मैंने हींग डाला है। उसके बाद मैंने सूखी लाल मिर्च डाला है, कड़ी पत्ता डाल दिया है और इधर मैंने रफली चॉप टमाटर डाले हैं दो।
तो टमाटर को थोड़ी देर के लिए भून लेने के बाद मैंने रफली चॉप प्याज भी डाल दिए हैं। वैसे जब भी हम बाहर खाने जाते हैं ना तो मोस्टली सभी सब्जियाँ ना रफली चॉप होता है। तो इधर ना मैं स्ट्रीट स्टाइल बना रही हूँ, इसलिए मैंने सभी को ना रफली चॉप किया है। इसके अंदर हमने जो पेस्ट बनाया था ना तो वही डाल देना है। मैंने इसके अंदर ना आधा ग्लास पानी डाला है, उसके बाद पूरा का पूरा जो पेस्ट है वो डाल देना है। इसके बाद मैंने एक और ग्लास पानी डाला है, स्वाद अनुसार नमक डाल देना है। दो चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। इसके अंदर मैंने ड्रम स्टिक भी डाला है। आप चाहे तो पम्पकिन भी डाल सकते हो, पर मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला। दो चम्मच मैंने नींबू का रस डाला है। नींबू के रस को ना बैलेंस करने के लिए मैंने आधी चम्मच शक्कर का इस्तेमाल किया है। धीमी आंच में हमें उबाल आने देना है दस मिनट तक, ताकि जो सिंगा हमने डाला है ना वो पक जाए। तो हमारा जो सांभर है दस मिनट के बाद ना अच्छे से बन जाएगा। आपको ना जितनी ग्रेवी चाहिए ना, यानी कि जितना पतला चाहिए, गाढ़ा चाहिए, आप उस हिसाब से पानी डाल सकते हो। इधर मैंने दो चम्मच सांभर का पाउडर डाला है। अगर आपके पास सांभर वाला पाउडर नहीं है ना तो उसके जगह पे आप गरम मसाला का इस्तेमाल कर सकते हो। तो सांभर का पाउडर ना आपको बाहर किधर भी मिल जाएगा आसानी से। तो यह वाला सांभर ना बहुत ही फटाक से बन जाता है, क्योंकि इसमें ना झंझट होती है सब्जियाँ पकाने में और ना ही तुवे दाल को कुकर में पकाने की। बहुत ही फटाक से हमने instant वाला सांभर बनाया है। और जो पेस्ट हमने बनाई थी ना, वो आप फ्रीज़ के अंदर ना उसको बहुत ही लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हो। इसका टेस्ट, कलर और टेक्सचर बिल्कुल बाहर जैसा आया है। बहुत ही कम सामान इस्तेमाल करके मैंने ये सांभर बनाया है। करीबन पाँच लोगों के लिए ये सांभर आसानी से हो जाएगा अगर आप इस मेज़रमेंट से बनाओगे ना। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आपको यह वाला सांभर कैसा लगा। तो इसके साथ ना मैंने क्रिस्पी डोसा बनाया है, उसकी रेसिपी की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और subscribe my channel. Thank you.